Hello and welcome to NewsClick. नमस्कार, आदाब। मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता। आज जिस विषय के ऊपर हम चर्चा करेंगे ये है वित्त सचिव सुभाष चंद्र गर्ग। उन्होंने जो सिद्धांत लिया कि वो वॉलंटरी रिटायरमेंट लेंगे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से, क्यों लेंगे, इसका कारण क्या है, इस विषय के ऊपर चर्चा चल रहा है। इस विषय के ऊपर मेरा पुराना मित्र अशोक कुमार भट्टाचार्य जी, ए के बी बिज़नेस स्टैंडर्ड अखबार के एडिटोरियल डायरेक्टर है, संपादकीय निर्देशक है।
नमस्कार।
ए के बी सुभाष गर्ग शुक्रवार 26 जुलाई में के दिन कहा कि जिन लोग सोच रहे थे कि उनका एक ये 5 जुलाई का बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने एक घोषणा किया कि भारतवर्ष सोवरेन बॉन्ड्स, विदेश में डॉलर डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स हम लोग इशू करेंगे, और ये काफ़ी एक इसके ऊपर एक विवादित एक एक, एक ये सिद्धांत काफ़ी विवादित है। सब लोग कहा कि ये सुभाष गर्ग का आइडिया था, मगर शुक्रवार के दिन उन्होंने कहा किसी ने तो हमें नहीं कहा कि ये कोई, किसी ने आपत्ति नहीं जनाया। तो इसके साथ अगर हम जोड़ने चाहते हैं कि सुभाष गर्ग क्यों इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से एक साल, उनका पूरा रिटायरमेंट का टर्म है अक्टूबर 2020, मगर उन्होंने एक साल से ज़्यादा पहले वो वॉलंटरी रिटायरमेंट ले रहे, और कारण क्या है, वित्त सचिव से उनको पावर सेक्रेटरी यानी कि विद्युत मंत्रालय का सचिव बना दिया। और ये सब लोग कहते हैं एक तरह से एक तरह से डिमोशन है, इसीलिए वो इस्तीफा देते हैं। इससे पहले भी जिस जिस विषय के ऊपर हम बातचीत करेंगे, सुभाष गर्ग और भारतीय रिजर्व बैंक के साथ काफ़ी लंबा चौड़ा विवाद चला, मगर उससे पहले ये सारे विषय के ऊपर हम बात करें, आपका क्या लग रहा है क्यों सुभाष गर्ग जी ये इस्तीफा इस्तीफा नहीं वॉलंटरी रिटायरमेंट?
ये परंजय, वो किस लिए ये एक स्वेच्छामूलक सेवा निवृत्ति जिसे हम कहेंगे, उन्होंने इसका ये इसका एक एक एप्लीकेशन अर्जी उन्होंने सरकार के पास दी है। और अगर हम देखें ये बाहर से अगर हम देखें ये एक बहुत बड़ी पहेली है। लोग कहेंगे ये उलझन भी है, कोई कहेंगे ये गोरख धंधा है, और कोई कहेंगे इसमें बहुत रहस्य रहस्य भी है। तो मुझे जो लग रहा है,
इससे पहले भी एक बार ऐसे हुई थी, मगर बहुत दिन पहले।
वो ये शर्मा ने किया था, 2000 में हुआ था।
ये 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 शर्मा 2000 साल।
तो उनका जो एक जो जो संदर्भ था वो दूसरा था, और ये मैं मानता हूँ ये संदर्भ या प्रसंग दूसरा है। ये जो प्रसंग है मैं समझता हूँ एक तो है एक राजनीतिक आयाम और एक है अर्थनैतिक आयाम।
राजनीतिक जो आयाम, जो संदर्भ जो है, वो मुझे लग रहा है कि हमें ये जानना चाहिए कि मोदी सरकार में कोई अगर नौकरशाह जो है, जो ब्यूरोक्रेट जिसे हम कहते हैं, सिविल सर्वेंट जिसे हैं, या नौकरशाह जो है, वो काम करता है राजनीतिक नेताओं के निर्देश से।
सिविल सर्वेंट जो आप,
अगर ऐसा कोई नौकरशाह मोदी सरकार में आ गया है कि वो अपने ही मर्जी में कोई काम करता है तो ये बहुत ही बड़ी आश्चर्य होगी। तो ये कहना कि सुभाष चंद्र गर्ग ने अपने ही मन मुताबिक कुछ काम कर दिए हैं और तैयार नहीं हूँ, क्योंकि क्योंकि मोदी सरकार ने जो हमने देखा है, जो नौकरशाह है वो साफ साफ हर जगह जो राजनीतिक नेताओं के निर्देश है उसी का पालन करता है और जो उस निर्देश से, उसी रास्ते से अगर हटकर कुछ काम करे, उसको उसे सख्त सजा मिलती है।
ये आप विश्वास करने के लिए तैयार नहीं है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट। एक भी मैं रोक रहा हूँ आपको, हाँ। इसमें थोड़ा राजनीति में ले आता हूँ। हाँ। अश्विनी महाजन जो एक स्वदेशी जागरण मंच के सदस्य है, और आप जानते हैं, मैं जानता हूँ कि स्वदेशी जागरण मंच का एक घनिष्ठ संपर्क है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ। उन्होंने एक टिप्पणी किया, एक तरह से बहुत सार्केस्टिकली बोला, ये जो सोवरेन बॉन्ड का जो आइडिया कि आप विदेश में भारत सरकार ने कुछ एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट इशू करेंगे, डॉलर में इसका डिनोमिनेशन होगा, और उन्होंने बोला ये तो बहुत बढ़िया आइडिया है, it is a wonderful idea, और इसके लिए उनको उपहार मिला। He is being rewarded for his wonderful idea. एक तरह से लोग को लगा इन्होंने, he is pointing his finger at Subhash Garg.
आपने ठीक इसकी बात जिक्र की, अश्विनी महाजन जी ने यह बात कही, पर मैं आपको ये भी कहूँगा कि अश्विनी महाजन जी ने और स्वदेशी जागरण मंच ने ऐसे बहुत सारे टिप्पणियाँ पहले भी की, पर उसमें सरकार ने कोई वो रिवीजन करने की कोई ज़रूरत नहीं समझी। एयर इंडिया का डाइवेस्टमेंट में बहुत बड़ा एक उनका एक विरोध उन्होंने किया था। वॉलमार्ट फ्लिपकार्ट को खरीदने में स्वदेशी जागरण मंच अश्विनी महाजन जी ने उसका विरोध किया था, पर सरकार अपने वायदे में अटल रही। तो मैं ये कहता हूँ कि जो सुभाष चंद्र गर्ग जी का जो स्वेच्छामूलक सेवानिवृत्ति का जो उन्होंने आवेदन पत्र दिया, इसका कारण और कहीं है, सॉवरन बोरोइंग में नहीं है।
अच्छा। अच्छा, तो तो
क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि बजट में जो एक डिसीजन लिया जाता है, जो बजट में अनाउंसमेंट होता है, वो एक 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 नौकरशाह नहीं तय करता, ये सारा सरकार का एक यौथ उत्तरदायित्व होता है।
वो ये एक तरह से राजनीतिक मुद्दा। ठीक। ओके। एक भी देखिए, कुछ महीना पहले एक ज़बरदस्त वित्त मंत्रालय और भारतीय रिजर्व बैंक के बीच हुआ। बहुत सारे विषय के ऊपर। एक इसमें विषय था कि भारतीय रिजर्व बैंक का जो पूंजी है, जो रिजर्व्स है, ये कितना सरकार को मिलना चाहिए। और एक समिति भी गठन किया गया, उसमें डॉक्टर बिमल जलान का नेतृत्व में। और ये भी हमें साफ पता चला बहुत सारे अखबार में, आपके अखबार में भी आया है कि ये सुभाष गर्ग ये रिपोर्ट के ऊपर 18 जुलाई वो अपना दस्तखत करने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने एक तरह से एक डिसेंटिंग नोट किया कि हम समिति के साथ सहमत नहीं हैं। समिति कह रहे कि भारतीय रिजर्व बैंक का जो पूंजी है ये धीरे धीरे तीन साल पांच साल में जाएगा। सुभाष जी का कहना था, और ये हम अखबार पढ़ के, आप ही का अखबार पढ़ के आपको कह रहे हैं, इसमें उन्होंने कहा कि ना एक साथ ये पैसा मिलना चाहिए। तो ये भी एक विवाद का विषय है।
मैं नहीं, मैं यही उसी सब इसी विषय में आना चाहता था कि इसका कारण सॉवरेन बोरोइंग नहीं है, इसका कारण है सुभाष गर्ग जी का जो जो बिमल जलान के नेतृत्व में जो एक कमेटी गठन की थी सरकार ने कि किस तरह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो मूलधन जो है वो किस तरह से हस्तांतरित हो सरकार के पास, उसके ऊपर एक कमेटी सरकार ने बिठाई थी। आपको मालूम होगा जब उर्जित पटेल जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर थे, उस समय से ये द्वंद्व चला आ रहा है, ये विवाद चला आ रहा है। Finance Ministry कह रही है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो जो मूलधन, जो जो सरप्लस पूंजी है वो सरकार के पास आनी चाहिए, और उर्जित पटेल जी ने कहा था ये नहीं आनी चाहिए।
अच्छा, और इस वो, उसको रघुराम राजन जी भी उनको
नाजिन जी कर रहे थे न। अब सवाल हटे बिमल जलान की कमेटी की आखिरी बैठक कब हुई? सत्रह जुलाई को। सत्रह जुलाई को गर्ग साहब ने उसमें अपना हस्ताक्षर करने के लिए मना कर दिया और प्रधानमंत्री के ऑफिसर में ऑफिस में सुभाष गर्ग जी कब मिलने गए? 18 जुलाई को, एक दिन बाद गए।
उसी दिन, एक दिन बाद।
तो मैं ये समझता हूँ कि इनका जो सेवानिवृत्ति करने का जो आवेदन की जो जो आलोचना जो हुई, इसके साथ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो एक, एक कैपिटल ट्रांसफ़र की जो एक कमेटी, बिमल जलान की कमेटी जो है, इसके साथ बहुत बड़ा गंभीर संपर्क है।
जो अच्छा, मतलब आप सरल भाषा में समझाएं कि भारतीय रिजर्व बैंक के पास जो लाखों करोड़ों जो रुपया इस पूंजी सरकार हाँ दस लाख है, बस इसमें से एक बहुत बड़ा हिस्सा सरकार मांग रही।
तीन लाख, साढ़े तीन लाख करोड़ करीबन।
एक मिनट, कुछ महीना पहले चुनाव के पहले एक बार नहीं तीन बार एक चिट्ठी गया भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर के पास। उस समय उर्जित पटेल जी गवर्नर थे, शक्तिकांत दास जी के पहले। और ये चिट्ठी लोग समझते हैं कि सुभाष गर्ग जी ने लिखा, सेक्रेटरी इकोनॉमिक अफेयर्स, जो अर्थव्यवस्था और और वित्त मंत्रालय सबसे सीनियर मोस्ट, सबसे वरिष्ठ सचिव है, पाँच सचिव है, उसमें से सबसे वरिष्ठ है। ये तीन चिट्ठी में क्या लिखा था? एक तरह से भारतीय रिजर्व बैंक ऊपर एक धमकी आया, सेक्शन सात, धारा सात का इस्तेमाल करेंगे भारत सरकार। क्यों? तीन मुद्दा था। एक जो बैंक का जो जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, जो जो उसका एक स्कीम था प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, वो कह रहे थे इसको थोड़ा कमजोर कर दीजिए, ईज कर दीजिए। एक था जो जो हमारे विद्युत बनाते हैं पावर सेक्टर की जो एनपीएज है, जो इन्होंने कर्ज दिया और कर्ज वापस नहीं दिया, इसके ऊपर भी थोड़ा बहुत ईज कीजिए। मगर इसमें साथ साथ ये भी था कि भारतीय रिजर्व बैंक का जो ट्रांसफर्स होना चाहिए ये आई। तो ये हो गया। इसके बाद एक बहुत आश्चर्य चीज हुआ था, और उर्जित पटेल का जो डेप्यूटी, वो भी आज इस्तीफा दे दिया, विराल आचार्य जी, उन्होंने एक भाषण दिया और ये भाषण में उन्होंने कहा कि अगर भारतीय रिजर्व बैंक और जो सेंट्रल बैंक, जो एपेक्स मॉनेटरी अथॉरिटी है, इसको अगर सरकार इनका स्वाधीनता ले लेते हैं, इसका स्वतंत्रता ले लेते हैं, तो इसका असर पड़ेगा और एक तरह से पूरा बाजार सरकार के एक तरह से इस there will be a backlash. तो सुभाष जी भी ये पसंद नहीं किया और उन्होंने बोला तेल का दाम अभी इतना नहीं बढ़ा, तेईस डॉलर अ बैरल है, बाजार भी थोड़ा बहुत चार फीसदी बढ़ गया उस समय के बात हो रहे हैं।
देखिए,
और ये भी बोला कि सरकारी बॉन्ड का यील्ड भी कम हो गया। तो इसका मतलब है रॉथ ऑफ द मार्केट्स, जो जो उर्जित पटेल ने जो जो सॉरी विराल विराल आचार्य जी ने शब्द इस्तेमाल किया कि बाजार ने नाराज होके इसका एक रौत आ गया।
विरल आचार्य जी ने कहा था,
तो ये सारे जो झगड़ा और विवाद है, इसको आप किस किस तरह से देखते
इस इसीलिए मैं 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 जो शुरुआती दौर में मैंने जो जो टिप्पणी दी थी कि इसका एक राजनीतिक आयाम है और इसका एक अर्थनीतिक आयाम है। अगर आप राजनीतिक आयाम देखेंगे, ये आप देख रहे हैं कि सुभाष गर्ग जी अपनी जो स्टेटमेंट्स दे रहे थे, ये नहीं है कि वो सरकार से दूसरी और बात कर रहे थे, सरकारी की बात कर रहे थे, वो सरकारी की, की फाइट कर रहे थे। तो सवाल ये उठता है कि अब क्यों, क्या हो गया कि उनको पहली कदम कि उनको फाइनेंस सेक्रेटरी के पद से निकाल के पावर सेक्रेटरी के मिल गया।
पावर सेक्रेटरी को बना
तो सरकार ने पहला कदम लिया। ऐसा कदम 2014 में इसी सरकार ने मोदी जी के पहले चरण में उन्होंने अरविंद मायाराम जी को इस तरह से पहले टूरिज्म मिनिस्ट्री में दिया और एक दिन बाद उनको माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री में भेज दिया था।
एक तरह से आईएएस ऑफिस को डिमोशन दे।
ये डिमोशन कर, करना हो गया।
और ये भी आप भूलिए मत कि जो अभी नया जो हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी आए हैं economic affairs secretary Atanu Chakraborty वो पचासी साल का आईएएस बैच है और गर्ग जी 83 अच्छा ठीक है, आप खत्म कीजिए।
तो तो नहीं मुझे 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 ये बात खत्म करने दीजिए। तो ये जो आज की तारीख में जो अचानक सरकार को ये लगा कि सुभाष गर्ग जी फाइनेंस सेक्रेटरी बनने और काम करने लायक नहीं है, पर वो पावर सेक्टर की देखभाल करे, ये क्यों हुआ? तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये राजनीति और अर्थनीति का एक बहुत गहरा संपर्क आ गया है। सरकार ने ये देखा कि देश की अर्थनीति में जो स्लो डाउन हो रही है और उनका बजट का जो जो मार्केट से रिस्पांस मिला है, सॉवरन बोरोइंग में जो हलचल पहुँची है, जो एक जिसे कह सकते हैं नर्वसनेस आई है मार्केट में और स्लो डाउन का जो फेयर उनके पास आ गया है, उसके लिए एक सिंबल चाहिए, एक स्केपगोट चाहिए।
स्केप गोट चाहिए।
तो कि, कि, कि भाई किसने खराब किया?
एक मिनट।
सुभाष गर्ग जी ने खराब किया, उनको उनको पावर में भेज दिया।
एक भी आप आप एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
मार्केट में थोड़ी बहुत आशा का संचार हुआ कि
एक भी एक एक तरह से आपका जो युक्ति है इसमें कॉन्ट्रडिक्शन में देख रहा हूँ।
क्या है,
आप कह रहे हैं कि जो राजनीतिक जो राजनेता है जो राजनीतिक दल का नेता है वो सब कुछ सारे बड़े बड़े जो सिद्धांत है लेते हैं।
लेते हैं।
मगर इस बार आप कह रहे हैं वो दिखाने चाह रहे कि ये सचिव ने ये सारे जो
वो वो नो इसमें कोई इसमें कोई इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है कि राजनीतिक नेता ने देखा कि मेरे जो कदम जो हैं, मेरा जो आरबीआई के साथ जो फाइट था, इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए जो कदम जो थे, बजट में मेरे जो ऐलान थे, उनसे ज़्यादा मार्केट में कोई शांति या स्वस्ति का कोई कोई चिन्ह नहीं दिख रहा है।
कॉन्ट्रडिक्शन
तो उन्होंने देखा कि किस तरह से मैं मार्केट में एक एक रेस्टोरेशन ऑफ नॉर्मलसी लाऊं मैं।
अच्छा।
तो गर्ग साहब एक मैं मानता हूं कि एक स्केपगोट हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो बहुत बड़े अच्छे ऑफिसर हैं, मैं ये कह रहा हूं कि वो एक स्केपगोट बन गए हैं और सरकार ने उन्होंने पहले उनको कदम लिया कि उनको पावर सेक्टर में भेजे।
ठीक है ठीक है।
अगर मैं मानता हूं कि अगर गर्ग साहब चुपचाप अगर वो पावर मिनिस्ट्री में चले जाते तो मामला खत्म हो जाता, पर गर्ग साहब ने अपनी असंतोष का प्रकाश किया है।
देखिए हाँ
उन्होंने जाहिर कर दिया कि वो एक स्वेच्छामूलक सेवानिवृत्त होना चाहते हैं। इसी यही प्रमाण करता है कि इसमें ये स्केपगोट का सवाल है ये।
एक भी एक भी अभी देखिए गर्ग जी ने कहा बहुत सारे मुद्दा है वो पावर सेक्टर का मुद्दा है जो जो बिजली उत्पादन का मुद्दा है और बहुत सारे बहुत सारे नीति और बहुत सारे इस विषय के ऊपर बहुत कुछ करना है।
हम्म
बेल आउट ऑफ डिस्कॉम जो बिजली वितरण करते हैं, ये सारे बात, तो वो भी कह रहे हैं बहुत कुछ, मगर क्या लग रहा है वो अभी इस पद में नहीं रहेंगे?
नहीं, वो देखिए सरकार के जो जो नौकरशाह जो है उनके जो नौकरी की जो अधिनियम जो हैं वो साफ कहते हैं कि स्वेच्छामूलक सेवानिवृत्ति अगर 20 साल तक किसी ने सेवा दी है तो 20 साल के नौकरी के बाद वो ये इस तरह से एक वॉलंटियर रिटायरमेंट ले सकते हैं, और मगर तीन महीने का उनको नोटिस देना पड़ेगा।
मगर तो सरकार उनको वो पद में तीन महीना रख सकते हैं अगर चाहते हैं।
तो वही सरकार को रख सकते हैं, वो रखेंगे जब तक रखना है उनको रखना है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, इसका इसका सेबी के साथ भी कोई संपर्क है?
ज़रूर, वो तो हमने डिस्कस देखिए
क्यों क्योंकि वो भी गर्ग जी ने कहा कि सेबी का पूंजी भी हमें चाहिए, तो पचहत्तर फीसदी
इसी इसी इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जो ये समझना कि गर्ग साहब अपने आप कुछ कर रहे थे ये गलत होगा, क्योंकि हमने जो पिछले पाँच साल में छः साल में जो हमने देखा है कि सरकार की जो नीति की जो दिशा जो है वो जो रेगुलेटर्स का जो एक स्वाधीनता है उसको खर्ब करना है, कमज़ोर करना है।
कमजोर कर दिए।
तो इस रेगुलेशन की जो को खर्ब करने की जो जो एक इंगित या इच्छा इस सरकार ने प्रकट की है वो मैं मानता हूँ अविरल है, अनप्रेसिडेंटेड है।
Okay, thank you so much AKB for giving us your time.
Thank you.
और अभी समय बताएंगे गर्ग जी कितने दिन पावर सेक्रेटरी रहेंगे, वो मंत्रालय में रहेंगे।
रहें।
मगर आपका ये साफ साफ कहना है कि ये जो एक अर्थ अर्थव्यवस्था में जो मंदी का दौर आया है, इसको एक तरह से एक स्केप गोट ढूंढ रहे थे हमारे सरकार, Narendra Modi सरकार, निर्मला सीतारामन जो हमारे वित्त मंत्री है, और गर्ग जी वो आज स्केप गोट
बन गए हैं।
Thank you very much, धन्यवाद for being with us on this program.